करिए के लिए को बहुती के बनाना स्बूरू करते है कि अधर नगे व्यादर देना होगा इसके बाद हमें यह वाधा यह चोड़ा इतनी रखनी है के बालों की लंबा ही रखनी है मैं ये डाई इंच की रखूंगी ऐसे रखने के बाद अब हमें एक रील लेनी है ब्लैक क्लर की उसके बाद हमेज़ पर ऐसे करके ऐसे घमाते हुए काफी राउंड ऐसे ही कर लेनी है कि मैंने देखो इस पे इतना ये रील लगा लिया इसके बाद इंच्छों आप ईतने हाइबी बाल बनाना चाहते हो इतना दागो को इसे करके कर लो मैंने देखो मैं ज्यादा बड़े नहीं बना रही हूं मैंने हाप रील लगा लिए इसके बाद आपको कट करने के बाद अब हमें इसके एक हिस्से को कट कर लेना है जैसे यहां से करते हुए यह मैंने कट कर लिया है इसके बाद हमें यह ऐसे रखते हुए एक सलाई लेंगे इसके बाद ऐसे थोड़े ऐसे निकालते हुए इने अच्छी तरआ पकरते हुए हमें ऐसे करते हुए इनको दोनों को इस्थे लेते हुए आपनी इस सलाई के अंदर डाल लेना है ऐसे ऐसे ही हमें पूरे थोड़े थोड़े लेते हुए सब को एक साथ ऐसे ही करते हुए एक बार फिर बताती हूँ आपको ऐसे करते हुए हमें यहाँ पर लेते हुए ऐसे सब की साइड एक ही रखनी है ध्यान रखना है ऐसे हमें पूरे इसे में डाल लेनी है इस तरह मैंने ये सब एक सलाई में डाल ली है अब इसके बाद हमें क्या करना है हम एक सुई धागा लेंगे सुई धागे में मजबूत धागा डाल लेंगे इसके बाद हमें सब को अंदर शे से निकालते हुए इनको यहां तक सुई को हमें बाहर निकाल लेना है इस तरह मैंने इन सब को समय वारे दागी में ऐसे निकाल लिया है अब इन्हें में ऐसे रखते भी दोनों साइड से ऐसे पकड़ते हैं हमें इन्हें थोड़ा खीच कर सई कर लेने हैं ऐसे है इसे है इस अच्छी दे खीशते हैं देखो मैंने इस तरह दागी में कर लिया है अब इन दोनों धागों को एक साथ यहां पर जोइंट कर देना है यह मैंने इनको अच्छी तरह जोइंट कर दिया है यहांसे इन्हें पक्का कर देना है इसको कट कर देंगे इसके बाद अब हम अपने बालों को ऐसे रखते हैं जह हम अपने काना को पैनाएंगे तो हमारा जो बीच वाला इससा है हमें जो काना की सर के आपके ऊपर एक गोल जो गेरा होता है उसमें उनको लगा देंगे इसकी अबगा कंगा मत लगाई यह नया है मैंने अबने कानाजी के लिए रखा है एक करने के बाद देखो यह हम धागी से बनाएं बालों को अच्छी तरह कंगी कर सकते हैं यह वह हमारी कानाजी के बाल तयार है यह आपके च्छे आप इन्हें कितना हैवी बनाना चाती है हमारी कानाजी के बाल तयार है एक बार आप भी ट्राई करना जो मेरे चैनल पर नए हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना थेंक यू